नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अब 2024 में बिल्कुल नया राशन कार्ड बनाना बहुत ही आसान हो गया है। अब बिल्कुल नया राशन कार्ड को मात्र पाँच मिनट में बना सकते हैं। नया राशन कार्ड बनाने के लिए आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। घर बैठे अपना मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से मात्र पाँच मिनट में किसी का भी नया राशन कार्ड को बना सकते हैं। और नया राशन कार्ड बनाकर खुद से ही आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए भी आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। और जैसे आप नया राशन कार्ड बना लेते हैं तो फिर इस राशन कार्ड से गवर्नमेंट का सभी प्रकार का आप बेनिफिट उठा सकते हैं। तो कैसे नया राशन कार्ड के लिए अप्लाई किया जाता है, क्या-क्या इसका प्रोसेस है, सारा कुछ इस वीडियो में हम कंप्लीट बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, बिना कहीं गए घर बैठे ऑनलाइन naya ration card बनाने के लिए सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल पे चले आना है। इस पोर्टल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस पोर्टल पे सबसे पहले अपना आईडी पासवर्ड को क्रिएट करना है। आईडी पासवर्ड क्रिएट करने के लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन रजिस्टर के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है। आईडी पासवर्ड क्रिएट करने के लिए यहाँ पे दिख जाता है रजिस्टर हेयर के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिलअप करके सबसे पहले रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करके अकाउंट को क्रिएट कर लेना है। जैसे अकाउंट क्रिएट हो जाता है तो इस पोर्टल पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए दो ऑप्शन दिया गया है, जिससे आप लॉगिन करना चाहते हैं उस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे मोबाइल नंबर को टाइप करना है, जो अपना मनपसंद से एम पी नंबर को क्रिएट किए हैं इस बॉक्स में टाइप करना, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और गवर्नमेंट का जितना भी सर्विस है इस पोर्टल पे इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। तो घर बैठे न्यू राशन कार्ड बनाने के लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सर्विस, सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पोर्टल पे जितना भी सर्विस को ऐड किया गया है इस प्रकार से ऑल सर्विस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो naya राशन कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है। जिस स्टेट का आप naya राशन कार्ड बनाना चाहते हैं उस स्टेट का नाम को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम किसी एक स्टेट का नाम को सिलेक्ट कर लेते हैं।
इस स्टेट में जितना भी सर्विस ऐड होगा इस प्रकार से यहाँ पे सर्विस देखने के लिए मिल जाता है। नया राशन कार्ड बनाने के लिए पहला जो सर्विस दिख रहा है इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो राशन कार्ड का जितना भी सर्विस है इस प्रकार से सर्विस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। जैसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है अप्लाई फॉर राशन कार्ड और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ओपन के ऑप्शन। ओपन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों नया राशन कार्ड बनाने के लिए यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस देखने के लिए मिल जाता है। क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है, डॉक्यूमेंट का साइज क्या होना चाहिए, सारा कुछ यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पर आकर सही तरीके से रीडिंग कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे दिख जाता है कंटिन्यू, कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। न्यू राशन कार्ड बनाने के लिए इस प्रकार का एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना है। फिलअप करते समय मिस्टेक से गलती नहीं करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करना है। तो इस बॉक्स में उसका नाम को टाइप करना है जिसके नाम से नया राशन कार्ड बना रहे हैं, यानी हेड ऑफ फैमिली का नाम को यहाँ पे टाइप कर देना है। यहाँ पे हेड ऑफ फैमिली का मदर्स नेम को टाइप करना है, फादर्स नेम को टाइप करना है, स्पाउज नेम है तो टाइप करना, नहीं तो छोड़ देना है। डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, जेंडर को सिलेक्ट करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे टाइप करना है कितना आपका एज हो रहा है, एज यहाँ पे टाइप करना है, मोबाइल नंबर को टाइप करना है, यहाँ पे इंडिया को सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे दिख जाता है सिलेक्ट, जैसे सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं दो ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ से आधार नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इस बॉक्स में आधार नंबर को टाइप करना है। वोटर आईडी नंबर आपके पास है तो टाइप करना, नहीं तो ऑप्शन को छोड़ देना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है जिसमें एड्रेस डिटेल्स को फिलअप करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस को फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे देखिए परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस अगर सेम है तो इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है और जो भी अपने ऊपर में डिटेल्स फिलअप किए होंगे ऑटोमेटिक जो है कि यहाँ पे डिटेल्स फिलअप हो जाएगा। उसके बाद जैसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है जिसमें बैंक डिटेल्स फिलअप करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे बैंक नेम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे ब्रांच नेम को सिलेक्ट करना है, अकाउंट नंबर को टाइप करना है, बैंक का आईएफएससी कोड को टाइप करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आप कौन सा काम करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आपका सैलरी क्या है, यहाँ पे सैलरी को टाइप करना है। अगर आपका पहले से ऑलरेडी राशन कार्ड बना हुआ है तो ओल्ड नंबर यहाँ पे टाइप करना है, यानी राशन कार्ड नंबर को टाइप करना है। अगर नहीं बना हुआ तो इस ऑप्शन को छोड़ देना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, जिसमें गैस डिटेल्स के बारे में आपको यहाँ पे डिटेल्स को फिलअप करना है। तो अगर आपके पास गैस कनेक्शन है तो सबसे पहले सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर है तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है और सिंगल है कि डबल है यहाँ से सिलेक्ट करना। अगर नहीं कनेक्शन है तो नो कनेक्शन को ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, जिसमें आपको यहाँ पे कुछ भी डिटेल्स फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे दिख जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, जिसमें मेंबर्स का नाम को यहाँ पे ऐड करना है। जितने भी आपके फैमिली हैं उन सभी का नाम को यहाँ पे आपको फिलअप कर लेना है। फिलअप करने के बाद यहाँ पे दिख जाता है ऐड, ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसी प्रकार से जितना भी फैमिली का नाम को आप ऐड करना चाहते हैं यहाँ से ऐड कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, जिसमें डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आईडी प्रूफ में डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। आईडी प्रूफ में जो आपके पास डॉक्यूमेंट होगा, आधार कार्ड है तो आधार कार्ड को अपलोड करना है। दूसरा डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करना है रेसिडेंस प्रूफ। रेसिडेंस प्रूफ में जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पे अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे तीसरा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है अदर मैंडेटरी डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे अदर एक डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। अगर आप गरीबी रेखा से नीचे आते हैं तो गरीबी रेखा वाला जो भी आपके पास होगा डॉक्यूमेंट, जैसे मनरेगा जॉब कार्ड है तो मनरेगा जॉब कार्ड को यहाँ पे अपलोड करना है। जो आपके पास डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हेड ऑफ फैमिली का एक फ़ोटो को अपलोड करना है। फोटो अपलोड करने के बाद जैसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो सबमिट के ऑप्शन जो दिख रहा है सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो सबमिट सक्सेसफुली हो जाता है। नया राशन कार्ड के लिए यहाँ से रिक्वेस्ट दर्ज हो जाता है और आपको एक रिक्वेस्ट आईडी नंबर मिल जाता है, उसको नोट करके या स्क्रीनशॉट करके रख लेना है। उसके बाद फिर आपको कुछ दिन तक वेट करना है। अगर आप राशन कार्ड के लिए एलिजिबल होते हैं तो naya ration card बनकर रेडी हो जाएगा और आपके मोबाइल नंबर पे नोटिफिकेशन को भी सेंड कर दिया जाएगा कि आपका naya ration card बनकर रेडी हो गया है। उसे फिर आप खुद से ही डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए व्यू राशन कार्ड डिटेल्स के ऑप्शन जो दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे राशन कार्ड नंबर डालकर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप राशन कार्ड को भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस पोर्टल पे naya राशन कार्ड बनाने के लिए आपके स्टेट में सर्विस अवेलेबल होगा, तो इस प्रकार से आप naya राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर इस पोर्टल पे naya राशन कार्ड बनाने के लिए आपके स्टेट में सर्विस अवेलेबल नहीं है तो फिर आप कैसे बना सकते हैं? उसके लिए फिर आपको कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी के ऑफिशियल पोर्टल पे चले आना है और इसी पोर्टल पर आकर जो है कि फिर आपको अप्लाई करना होगा।